Hello everyone, कैसे हैं आप लोग guys? I hope everyone is doing absolutely amazing. तो मैं लेके आ गया हूं गाइस आपके लिए एक शानदार सा concept once again, and that is in this amazing series of Daily Dose in 5। तो गाइस आज हम लोग देखते हैं यार कि 3 इक्वल्स टू माइनस थ्री, रियली क्या ये पॉसिबल है? देखते हैं गाइस कि ये मैंने सही लिखा है और क्या मैं कर सकता हूं या इसके पीछे कुछ जादू है। बट मैंने आपको बताया मैथ्स में जादू नहीं होता है, मैथ्स में लॉजिक वर्क करता है। तो लॉजिक से देखते हैं हम लोग कि क्या हम कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइज, अ, इतना तो मैंने आप सभी को बता रखा है मैंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन की सीरीज में कि यार root of 9 is always 3, this is actually square root and positive square root बोलते हैं इसको हम लोग, and that is always 3, positive output हमेशा आता है। तो क्यों ना गाइज एक बार फिर से इसको रीस्टडी करें और 9 को मैं एक बार लिख दूं, let's suppose minus three into minus three लिख सकते हैं, राइट। तो जैसे कि हम लोग गाइज, अ, रूट सिक्स को तोड़ देते हैं ना 2 और 3 में, तो root two into root three लिखते हैं। तो अगर मैंने इसको भी वैसे ही तोड़ दिया तो क्या आ जाएगा, square root of minus three into square root of minus three, right everybody? Great. तो ये square root of minus three कितना हो जाएगा, that will be root three iota guys, as I told you. जैसा कि हमको पता है कि यार रूट ऑफ माइनस थ्री को हम लोग लिख सकते हैं root of three into minus one, and that further can be broken into root of 3 into root of minus 1, and that will be root 3 iota. तो गाइस ये चीज तो सही है, है ना। तो हमने क्या निकाल दिया यार, इसकी value root three into root three करके हमने लिख दिया 3 iota square. And now iota square की वैल्यू कितनी होती है, माइनस वन। ये तो हर बच्चा बच्चा जानता है, मैंने आपको बताया है कि रूट ऑफ माइनस वन को हम लोग बोलते हैं आयोटा, स्क्वायर कर देंगे तो कितना हो जाएगा minus one, so that is coming as minus three. अरे भाई ये क्या हो गया, ये तो गड़बड़ हो गया यार, ये तो प्रूव हो गया कि यार 3 बराबर माइनस थ्री। तो गाइज एक जगह हमने गलती कर दी, एक स्टेप यहां पे रॉन्ग हो गया। क्या है वो step? The step says guys कि if you want to write root of AB is equals to root of A into root of B, that is only possible, that is only possible when either, either of AB is positive. दोनों में से एक पॉजिटिव होगा तभी ये पॉसिबल है। जैसे कि यहां पे 2 और 3 दोनों पॉजिटिव है तो करेक्ट है। यहां पे माइनस थ्री नेगेटिव, यहां पे let's suppose minus one negative है पर 3 पॉजिटिव है तो पॉसिबल है, बट दोनों अगर नेगेटिव हो जाएं तो ये गलत हो जाएगा। This step is itself wrong and that is why ये 3 not equals to minus 3 होगा, राइट एवरीबॉडी? तो keep these small things in your mind, concept clarity बहुत इंपॉर्टेंट है, and I will be giving you these amazing concepts in this amazing series. See you until next time, take care, bye bye.